हेलो गाइस, तो आज kota dussehra mela का लास्ट डे, तो मैंने सोचा आपको एक बार और टूर करा देते हैं kota dussehra mela की। तो हम चलते हैं kota dussehra mela की तरफ। और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय।
हेलो फ्रेंड्स, तो ये मेरा दूसरा वीडियो है kota dussehra mela को लेकर। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया है क्योंकि आप बोर हो जाते, क्योंकि यहाँ का रास्ता बहुत लंबा है। और ये जो kota का फेमस dussehra mela है, ये मेरा सेकंड VLOG है। I hope आपको पसंद आया होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लाइटिंग कितनी शानदार है। इस दिवाली पे kota में पूरे शहर में लाइटिंग होती है और बहुत खूबसूरत लगता है पूरा kota शहर। और ये जो पूरा फॉरवर्ड हो रहा है, ये जो kota का ट्रैफिक है। अब हम एंट्री कर रहे हैं mele में। धीरे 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 लोग यहाँ से आना स्टार्ट हो गए। अब धीरे धीरे यहाँ पे क्राउड बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हर तरह की चीज़ होती है यहाँ पे, छोटी से छोटी चीज़ से लेके बड़ी से बड़ी चीज़, हर तरह का डेकोरेटिव आइटम। ये सारे फ्रेंड्स चीनी के आइटम है, soft toys, teddy bears, everything आपको mele में मिल जाएगी। इवन ज्वेलरी और जो घर को डेकोरेट करने से अलावा इंसान को डेकोरेट करने की चीज़ भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब जैसे जैसे mela बढ़ता जाएगा तो यहाँ का क्राउड भी बढ़ता जाएगा। अभी थोड़ा सा इवनिंग टाइम है तो थोड़ा सा क्राउड कम है। और फ्रेंड्स, kota में ए, ए, mele में एंट्री करते से ही आपकी शॉपिंग स्टार्ट हो जाएगी। कम से कम हम एक, आपको एंट्री में ही दो तीन आवर्स लग जाएंगे, इतनी यहाँ पे। आज mele का बिल्कुल लास्ट है, यहाँ पे इसका समापन है। इसके बाद दिवाली शुरू हो जाएगी। और आज की यहाँ पे लाइटिंग, आतिशबाजी बाजी बहुत ज़्यादा शानदार होती है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, लास्ट ईयर क्या हुआ कि मुझे कोविड हो गया था, तो मेरे लंग्स पूरी तरह से इन्फेक्टेड हो गए थे। तो एक ईयर के बाद भी मैं अभी भी मेरी सांस फूलती है और एक साथ में इतना ज़्यादा नहीं बोल पाती हूँ। तो आप प्लीज़ इस चीज़ को इग्नोर करें और वीडियो को एंजॉय करें। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब वापस से ये इयरिंग्स हैं, ज्वेलरीज़ हैं। और ये जो mela है, यहाँ पे दूर दूर से लोग आते हैं और इतना क्राउड और इतना शानदार mela होता है। और इसमें यहाँ पे एंटरटेन करने के लिए हर चीज़ है। यहाँ पे आप हर तरह से एंजॉय कर सकते हैं। इवन चाहे झूले हों, चाहे फूड हो, चाहे आपको कुछ भी ख़रीदना हो, छोटे मोटे आइटम से लेके बड़े से बड़े आइटम। यहाँ हमारी एंट्री हो गई mele में और हम सबसे पहले पहुँचे हैं टॉय शॉप पे। और आप तो जानते हैं बच्चे क्या करते हैं, टॉय शॉप पे जाते हैं। यहाँ पे जाते ही उन्होंने धावा बोल दिया और आधा पर्स तो मेरा यहीं खाली कर दिया कि हमें टॉयज़ चाहिए। और यहाँ पर जो mele में टॉयज़ की जो रेट्स होती है ना फ्रेंड्स, ये दुगनी होती है, बट बच्चों को हम नहीं रोक सकते, उन्हें तो जो चाहिए होता है वो लेके रहते हैं। और फ्रेंड्स आप देखिएगा धीरे धीरे आप जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा तो यहाँ का क्राउड जो है वो भी बढ़ता जाएगा, ब-, भीड़ बहुत बढ़ती जाएगी। और इतना मुश्किल हो रहा था मेरे लिए वीडियो बनाना, लेकिन फ्रेंड्स आपके लिए मैंने थोड़ा सा वीडियो बनाने की कोशिश की है। और ये है फ्रेंड्स बलून निशाना लगाना है। अगर आप mele में आए और आपने बलून्स पे निशाना नहीं लगाया तो आपका mele में आना ही बेकार हो गया। ये एक इसमें फ़न बहुत होता है, इसमें मज़ा बहुत आता है। अपना निशाना ट्राई करें फ्रेंड्स, आप भी अगली बार mele में ज़रूर आइए। और ये देखिए थोड़ा सा मैंने आपके लिए क्राउड का भी शूट करने की कोशिश की है। देखिए कितना क्राउड है फ्रेंड्स, क्योंकि mele का आज लास्ट डे, आज यहाँ पे समापन डे और इस दिन बहुत अच्छी आतिशबाजी भी होती है और लाइटिंग भी बहुत शानदार होती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पता नहीं ये भैया बिस्किट में नाइट्रोजन लिक्विड में डाल के बच्चों को क्या खिला रहे थे I don't know, मैंने कभी खाया नहीं, ना ही मैंने अपने बच्चों को खाने दिया। आप बताइएगा फ्रेंड्स कि क्या आपने कभी ये ट्राई किया है और ये अपने लिए हेल्दी है या नहीं है, आप ज़रूर कमेंट में मुझे बताइएगा। मैंने अपने बच्चों को नहीं दिया ऐसा करने के लिए, वो चाह रहे थे बट मैंने उनको मना कर दिया। फ्रेंड्स अब हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे और धीरे धीरे Mele को और एंजॉय करते जाएंगे। फ्रेंड्स यहाँ के झूले जो हैं फ्रेंड्स वो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और हर वैरायटीज़ ऑफ झूले होते हैं। और झूले भी यहाँ पे फ्रेंड्स दो Mele के दोनों साइड लगे थे, राइट और लेफ़्ट, दोनों में अलग अलग कुछ Mele कुछ झूले तो सेम थे फ्रेंड्स और कुछ झूले बिल्कुल डिफरेंट थे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत हॉरिबल झूला है, बहुत स्कैरी है। इसमें बैठना लाइक अपनी जान को जोखिम में डालना है, लेकिन हाँ एंजॉय होता है। जो लोग झूले को पसंद करते हैं वो झूलों को एंजॉय भी करते हैं और बच्चे से लेके बड़े तक हर हर इंसान झूले में बैठना पसंद करता है। हर तरह की वैरायटी है, छोटों के झूले अलग होते हैं, बड़ों के झूले अलग होते हैं, लेकिन इन झूलों में बैठने के लिए आपको कम से कम एक से दो घंटे तक इंतज़ार करना पड़ता है लाइन में लग के। फिर मैं भी बैठ ही गई थी एक झूले में, हालांकि मुझे इंतज़ार करना पड़ा बट लास्ट डे था और दिल भी नहीं कर रहा था मैं बैठने का, तो लेकिन फिर भी मैं बैठ गई। बच्चों ने भी झूलों की राइड्स को एंजॉय किया। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक झूला है, इसमें इंसान पूरा उल्टा हो जाता है और आपकी जेब में जो भी सामान रखा है वो भी आपके नीचे गिर जाएगा। लेकिन अब इस झूले पे तो मैंने ट्राई नहीं किया because मुझे पता है कि मैं नहीं बैठ सकती, लेकिन हाँ देखने में बड़ा अच्छा लग रहा है। मुझे उम्मीद है कि ये होगा उतना ही हॉरिबल जितना ये दिख रहा है, लेकिन हाँ जिनके अंदर हिम्मत है वो इसमें बैठे होंगे फ्रेंड और उन्होंने ज़रूर इस राइड को एंजॉय किया होगा। आप बताइए फ्रेंड्स, आपके यहाँ भी क्या mela लगता है इस तरह का और कौन-कौन से झूले आपके शहर में लगते हैं, कौन से Mele में आप झूले आपके Mele में लगते हैं, आप मुझे ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स देखिए इसकी लाइटिंग कितनी खूबसूरत है, मुझे तो लग रहा है इसकी लोग इसकी लाइटिंग देख के ही झूले में बैठे होंगे। कितना ऊंचा है, कितना जायंट व्हील है ये। लेकिन हाँ इस Mele की खासियत ये है कि हर तरह की चीज़ होती है और हर तरह का एंजॉयमेंट यहाँ होता है। खाने पीने की चीज़ से लेके शॉपिंग, घूमना फिरना, मज़ा आता है फ्रेंड्स, बहुत मज़ा आता है। और हाँ हर तरह के मतलब बच्चों से लेके बड़ों तक की हर तरह के इंसान के लिए, हर इंसान के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पे होती है चीज़। तो फ्रेंड्स इस बार Mele में दो नई चीज़ें आई हैं, ऊँट और घोड़ा। तो बच्चे तो इसको एंजॉय कर रहे हैं, साथ में बड़े भी इस पे बैठ के सेल्फीज़ ले रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ हमारे kota dussehra mela में पहली दफ़ा ही आई है, पहली बार ही आई है, इससे पहले ये चीज़ यहाँ नहीं आई। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपको दूर से दिख रहा है ये kota का रंगमंच है DUSSEHRA mele का, और इस पर रोज़ कोई ना कोई प्रोग्राम ज़रूर होते हैं। और आज यहाँ पे कॉमेडियन सुनील पाल आने वाले हैं, इसीलिए यहाँ पे आज ज़्यादा भीड़ है Dussehra mela में आज क्राउड ज़्यादा है। कॉमेडियन सुनील पाल को तो आप जानते ही होंगे। और फ्रेंड्स ये देखिए जहाँ जहाँ आपकी नज़र जा रही है वहाँ तक मेला है फ्रेंड्स, क्योंकि क्राउड ही इतना है, kota का dussehra mela ही इतना फेमस है। ये मैंने एक ओवरव्यू एक छोटा सा आपके लिए बनाया है, क्लिप बनाया है कि भाई आपको दिख जाए कि कितना क्राउड है, कितनी भीड़ होती है DUSSEHRA mele में और कहाँ कहाँ से दूर दूर से लोग आते हैं, क्योंकि ये मेला साल में सिर्फ एक ही दफ़ा लगता है और इस रंगमंच पे रोज़ कोई कुछ ना कुछ प्रोग्राम ज़रूर होते हैं फ्रेंड्स। I hope आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। ये प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, हमारी छोटी सी कोशिश है और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
Thank you and bye bye.